भारत में खाने के लिए काफ़ी सारे तेल उपलब्ध है। यहाँ तक कि दुनिया में सबसे ज़्यादा खाने के तेल के जो वेरिएंट है इंडिया में पाए जाते हैं, चाहे वह सूरजमुखी का तेल हो, सोयाबीन का तेल हो, सरसों का तेल हो, या राइस ब्रान ऑयल हो, कनोला ऑयल हो, कोकोनट ऑयल हो या घी हो, काफ़ी सारे जो भी होते हैं ये सारे इंडिया में पाए जाते हैं। इंडिया में अलग अलग क्षेत्र के हिसाब से अलग अलग तेलों को खाया जाता है। तो उसी में से आज हम एक तेल के बारे में जानने वाले हैं जिसका नाम है सरसों का तेल। पिछले एक वीडियो में जिसका नाम था हेल्थ गार्ड का हमारा वीडियो, उसमें हमने बात करी थी कि तेल जो होते हैं वो होते हैं फैटी एसिड्स, या फैटी एसिड्स तेल होते हैं, यानी तेल एक तरह के फैट है जो हमारे शरीर को चाहिए ही चाहिए। फैट तीन तरह के मैंने बताए थे, जो फैटी एसिड्स होते हैं तीन तरह के बताए थे, सफ़ा, पूफा, मूफा। इन तीनों के अलग अलग कार्य होते हैं, कोई कोलेस्ट्रॉल को बढ़ाता है, कोई कम करता है, या कोई छेड़ता भी नहीं है किसी को, यानी बिल्कुल तीनों के कार्य विपरीत विपरीत है। तो तीनों के कार्य विपरीत होने से किसी तेल में ये ज़्यादा ना उच्च होने चाहिए ना किसी में कम होने चाहिए, इन तीनों का एक बैलेंस होना चाहिए। तो एन आई एन की वर्कशॉप और डब्ल्यू एच ओ की वर्कशॉप के अनुसार एक निष्कर्ष निकाला था कि सफ़ा होना चाहिए सत्ताईस से तैंतीस परसेंट, पूफा होना चाहिए सत्ताईस से तैंतीस परसेंट और जो मूफा होता है वो होना चाहिए तैंतीस से चालीस परसेंट। तो क्या सरसों के तेल में ये मैच करता है? क्या सरसों का तेल इस जो टेबल है या ये जो प्रमाप निकाला गया है वर्कशॉप के हिसाब से इसको डिफाइन करता है? जी नहीं, सरसों का तेल डिफाइन नहीं करता है। आप स्क्रीन पर देख सकते हैं सरसों का तेल जो होता है वो उसमें मूफा बहुत ही ज़्यादा है तो सफ़ा बहुत ही कम है, यानी ये अनबैलेंस तेल है। तो यहीं पर ही हम इसको देखें तो ये फेल है तेल। सरसों के तेल में 35 से 55 परसेंट तक जो होता है यूरेसिक एसिड मिलाया जाता है। यूरेसिक एसिड बहुत ही खतरनाक होता है। एफडीए जो है यानी अमेरिका की एक रिसर्च है उसके अनुसार मैं बता रहा हूँ आपको, जो खाने का तेल होता है उसमें 5 परसेंट से ज़्यादा यूरेसिक एसिड नहीं होना चाहिए, नहीं तो वह हार्ट के लिए नुकसानदायक हो सकता है। लेकिन सरसों के तेल में अत्यधिक मात्रा में यूरेसिक एसिड है, इसलिए वह इंग्लैंड, जापान, अमेरिका जैसे देशों में बैन्ड है। वहाँ पर सरसों का तेल नहीं खाया जाता है। उसकी बॉटलों पे सिर्फ ये लिखा जाता है for external use. External use के हिसाब से आप उसे यूज़ कर सकते हैं, इंटरनल के लिए नहीं। और दूसरी बात, वहाँ पर जो एक्सपोर्टेबल चीज़ होती है सरसों के तेल से बनी खाद्य सामग्री, उसको भी बैन कर रखा है। वहाँ पर सरसों के तेल के अचार, सब्जी वगैरह नहीं मिलती है, क्योंकि वहाँ के लोग बहुत ही हेल्थ कॉन्शियस होते हैं, अपनी हेल्थ का बहुत ध्यान रखते हैं। लेकिन इंडिया में लोग जांच पड़ताल नहीं करते, ऐसे ही हर चीज़ को खा लेते हैं। पहले के ज़माने में हर चीज़ सही रहती थी क्योंकि कोई मिलावट वगैरह नहीं थी, लेकिन अभी हमको इन चीज़ों से बचना चाहिए। दूसरी बात मैं सरसों के तेल में करूं तो ये सिर्फ कहा कहा ही बात नहीं है, ये आप हिंदुस्तान जो टाइम्स है उसके आर्टिकल में भी ये लिखा है कि जो सरसों का तेल है उसका सीधा सीधा लिंक है हार्ट से, वह हार्ट अटैक का खतरा बन सकता है। एफडीए ने भी चेतावनी जारी करी थी कि इतना ज़्यादा यूरिक तेल, जो यूरिक एसिड का तेल है उसे नहीं खाइए, यानी सरसों का तेल आप बिल्कुल नहीं खाइए।
साफ साफ एफडीए ने इसे मना किया है कि सरसों का तेल आपको नहीं खाना है। और जो यूरिक एसिड है वह हार्ट अटैक का खतरा तो बन ही सकता है, साथ में बीपी में भी ये बीपी को हाई कर सकता है, नहीं बीपी में बहुत प्रभावी होता है, साथ में कोलेस्ट्रॉल को भी ये बढ़ाता है। इसलिए सरसों का तेल खाने की मनाही है बिल्कुल। बच्चों के लिए यूरिक एसिड बहुत ही खतरनाक होता है, इसलिए सरसों का तेल बच्चों के लिए बहुत ही खतरनाक हो सकता है। सबसे ज़्यादा हार्ट डिसीजेज जो बढ़ाता है, हार्ट की जो बीमारियां बढ़ती है वह बढ़ती है यूरिक एसिड से, यानी सरसों के तेल से। पश्चिम बंगाल में, इंडिया में सबसे ज़्यादा ये सरसों का तेल खाया जाता है, इसलिए वहीं पर सबसे ज़्यादा जो पेस मेकर है वो लगे हुए हैं। यानी आप सोच के देखिए कि सरसों का तेल हमारे लिए कितना नुकसानदायक हो सकता है। कौन सा तेल खाना चाहिए, कौन सा नहीं खाना चाहिए, इसका मेरा एक वीडियो है हेल्थ कार्ड का महा वीडियो, इसे आप जरूर देखिए, आपके काफ़ी डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। यदि जानकारी अच्छी की लगी तो इसे आप शेयर जरूर कीजिए और बने रहिए हमारे चैनल पर, सब्सक्राइब जरूर कीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में एक अच्छी सी जानकारी लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।